आज बनाएंगे शाम के स्नैक्स की ऐसी जबरदस्त और यूनीक रेसेपी जो बच्चों से लेके बढ़ों तक सभी को मज़ा आने वाला है ये रेसेपी बहुत ही ज़ादा यूनीक है और शहद ही आपने कभी ट्राय करी होगी इसको आप एक बार बना लेंगे दोस्तों आपका मन करे का रोज रोज इस रेसेपी को बनाने का ये जितनी जादा देखने में ओईली लग रही है उत्ती ही कम ओईली होगी जब हम इसे बना के तयार करेंगे तो आपको इसके हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में डिटेल में पता चलने वाला है क्योंकि इसमें डलने वाली जो सामागरी है वो है ही इत्ती हेल्दी है जैसे कि मैं बात करता हूँ इस रेसेपी को बनाने के लिए हमें लग बग आदी से पॉनी कटोरी चावल आदी से भी कम पीली मूंकी डाल थोड़ी सी हमने डाली है मसूर की डाल और थोड़ी चने की डाल बस अब इन डालों को आपको अच्छे से पहले तो वाश कर लेना है आपको इसको वाश करने के बाद लग भग दो घंटे के लिए सोक करके रखना है याने कि आपको इसको पानी में भिगो के 2 गंटे के लिए छोड़ना होगा देकिन सबसे पहले मैं इसको वाश करके इसका स्टार्च वाला या फिर गंदा पानी साइड कर लेता हूँ तो चलिए मैंने अच्छे से इसको वाश करा लिया है अब मैं इसका फटा फट से पानी खतम कर लेता हूँ और उसके बाद इसको कुछ देर जैसे की मैंने आपको बताया था दो गंटे कुछ पानी में भिगो के सोक करने के लिए रख दूँगा तो मैं आप इसको पीछे करके रख देता हूँ और दो घंटे बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि हमने क्या करना है तो चलिए दो घंटे हो गए हैं दोस्तों अब हमने इस सारे मिश्रन का यह जो पानी है इसके समय थी एक गाड़ा पेष्ट तयार करना है तो चलिए फटा फट से यह सारा का सारा हम अपने मिक्सी के जार में डाल लेते हैं ताकि हम इसका गाड़ा पेष्ट तयार कर सकें यह दोस्तों इतने रिच है प्रोटीन में विटामिन में क्योंकि आप देख रहे हैं उसमें डाले डल रही हैं कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो हानिकारक हो पेष्ट बनाते वक्त हम थोड़ी सी हरी मिर्ची डालेंगे अध्रक और लस्टन अपनी चॉइस अगर आपको पस पानी पूरा सूख गया हो तो आप अलका पानी एड़ कर सकते हैं लेकिन एंड में पानी आड़ करेंगे तो फायदा रहता है ताकि आपकी कंसिस्टेंसी खराब नहों तो फटा फट इसको बंद करते हैं और इसका गाड़ा पेष्ट तैयार कर लेते हैं दोस्तों यह इतन जीरा डाल दिया है अब इसमें मसाले आड़ करता हूं दोस्तों सबसे पहले मैं इसमें डालता हूं थोड़ी सी हल्दी उसके बाद दोस्तों थोड़ी सी मैं डालूंगा नमक और लाल मिर्ची तो सबसे पहले लाल मिर्ची गया देगी मिर्च है दोस्तों अच्छा कलर भी आ से भी घ्राइव करें लग बग इसको मिक्स करने में एक-दो मिन noticingFit से मिक्स मैं और और बेकिंग सुडा की ही मदद से यह अच्छा फूला फूला फलफी फलफी बनता है तो इसी लिए हमने इसको अच्छे से घुमा लेना है और जैसे मैंने आपको बताई से एक दो मिनिट लगा के अच्छे से मिक्स करें चलिए साथ ही में दोस्तों आप हम एक पैन ले लेते हूं तो मैं यह अलग करके रख लेता हूं घर में तो चलिए दोस्तों अब मैं ले आता हूं जो मिश्रण मैंने तयार किया है लेकिन ऑइल को थोड़ा गरम हो गया है तो अब यह मिश्रण को जो मैंने तयार करा है और एक प्लेट ले लिए जिस पे मैंने टीशू लगाया क्योंकि जब ऐसी फ्राइड होंगे तो उसके बाद हम इन्हें टीशू पर निकाल लेंगे और कंसिस्टेंसी देख लीजिए दोस्तों गाड़ा पन इससे थोड़ा भी गाड़ा होगा तो चलेगा लेकिन इससे पतला बिल्कुल ना हो चलिए दोस्तों अब फटा-फट से इसको मिक्स कर लेते हैं एक बार और घुमा लेते हैं और उसके बाद हम इसको डाल लेते हैं आप डालते वक्त इसके गाड़े आप इसकी साइड को पलट दीजिएगा उसके बाद दोस्तों हेल्दी है क्योंकि इसमें दाल है दाले के साथ सचावल है तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है मज़ेदार रैसेपी है इसे कैचप के साथ खाईए इसे कोकोनट की चटनी के साथ खाईए घर में कड़ी इसकी साथ खाईए यह सब चीजों के सांबर के साथ खाईए बहुत अच्छा लगता है कि if I watch the Bycal दीजिए और दूस्तों दूसरी साइड से से पका लाईजिए ये लाश में डाला था इसलिए इसे लेट में नेट पलटा है चलिए दोस्तों बस आदा मिनट और फ्राइ, कलर चीन्ट हो जाएगा और उसके बाद मैं और सारा का सारा भार निकाल लेता हूँ यह देखे कितना अच्छे से फ्राई हो गया है तो समय आ गया है दोस्तों इसको जटपट भार निकाल देने का क्योंकि अच्छे से फ्राई हो चुका है तो मैंने आपके सामने एक प्लेट रखी थी जिस पर मैंने एक टिशू पर लगा के रखा है तो बस यह उसी में निकाल लेता है बहुत ही बढ़िया खुश्बूदार है दोस्तों दालों का यह मिशन इतना यम्मी लगता है एकदम वड़ा की तरह दाल के वड़े खाए होंगे दोस्तों आपने कुछ उसी तरीके का लगता है खाने में यह देखे कितना भड़िया बनके तयार हो गया है आप चाहे तो इसे वड़ा भी कह सकते हैं यह वड़े के जैसा है बिल्कुल वड़ा नहीं है और सांबर के साथ तो बहुत यम्मी लगता है और नारेल की चट्नी के साथ भी उतना ही अच्छा लगता है तो दूसरा बैच सा हमारा दोनों के दोनों बैच स्टेडी है जटपट अब मैं इसे निकाल लेता हूं दोस्तों साइट बदलने के बाद और फिर आपको दिखाता हूं कि मैंने इसे खाया कैसे जब तक यह भार निकलता है दोस्तों और मैं आपको दिखाता हूं अगर आपको वीडियो पसं कर दीजे